हाई किड्स गुड मॉर्निंग टेक आउट यह स्क्वरलाइन मैथ नॉटबूक तो बच्चो मैंने आपको नंबर 40 टक पड़ाया है ओके नंबर्स में 1-40 स्टुडंस अब नेक्स्ट विक में आपकी एक्जाम है तो आज से हम रिविजन स्टार्ट करें ओके तो सबसे पहले आपको रिविजन नाम लिखना है र-e-v-i-s-i-o-n रिविजन देन CW क्लास्वर्क एंड टुड़स देट टुड़स देट टुड़स देट इस सिक्स्टिंट ओ फेबरोरी 2021 देन स्टुडंस यहापर क्वेश्चन है डबलू आर आई टी ए राइट न-u-m-b-e-r-s नं और होती है उसे हम क्या कहते हैं असेंडिंग और तो शुडंस सबसे पहले यह पर नंबर है 4352 यह नंबर समीक से सिरिल वाइज है तो नहीं तो बच्चो इसमें सबसे स्मॉल नंबर कौन सा होता है टू तो आपको क्या करना है जो सबसे स्मॉल नंबर है वो आपको सबसे लिख लेना है इस तरह 2 then 2 के बाद कौन सा नंबर आता है 3 यह रहाँ नंबर 3 3 के आफटर 4 यहाँ पर नंबर 4 है 4 के आफटर कौन सा नंबर होता है नंबर 5 तो इस तरह आपको लिखना है ओके हो गया ascending order next example नंबर से 3, 4, 6, 5 तो बच्चों सबसे पहले हमें small number लिखना होता है ascending order में तो small number कौन सा इन में है 4, 4 से small तो 3 होता है 3 से small 2, 2 number है तो नहीं, यहाँ पर 3 3 small number है तो आपको यहाँ पर सबसे पहले 3 लिखना है and then 3 के आफटर number 4 आता है 4 के आफटर कौन सा number होता है, 5 number मोजु दे आपर तो आपको number 5 लिखना है 5 के आफटर number 6 then आपको यहाँ पर number 6 लिखना है, 3, 4, 5, 6 यह हो गई ascending order small to big small number to big number then 6, 5, 7, 4 इन में सबसे small number कौन सा है, 4 4 से small 3 होता है, 3 मोजु दे तो नहीं, तो students यहाँ पर आपको सबसे पहले number 4 लिखना है then 4 के बाद कौन सा number लिखना है 5, 5 के बाद number 6 और 6 के बाद number 7 तो इस तरह आपको numbers लिखना है small to big order में 4, 5, 6, 7 ओके students, हो गया then next example 3, 2, 4, 1 इन में सबसे small number कौन सा है 1, तो सबसे पहले number 1 लिखना है then 2 2 के after number 3 आता है तो आपको number 3 लिखना है 3 के बाद number 4 ओके students 1, 2, 3, 4 यह हो गया ascending order, small to big order then 8, 7, 5, 6 इन में सबसे small number कौन सा है number 5 तो यहाँ पर आपको लिखना है number 5 then 5 के after 6 6 के after कौन सा number होता है 7 और 7 के बाद number 8 5, 6, 7, 8 ही हो गया ascending order ओके students तो आपको आया समझ में है यह आपकी revision थी इसके पहले मैंने आपको ascending order बहुत बार पढ़ाया है 10, 8, 7, 9 तो इन में सबसे small number कौन सा है 8 तो नई 8 से small होता है 7 तो सबसे पहले 7 लिख लो then remaining numbers 8, 9, 10 7 के बाद 8 8 के बाद 9 and then 10 10 ओके students अब जो remaining examples है वो आप solve करो that's for homework thank you